Sorry पापा, मैं हार गया। हिंदी के ये हृदय विदारक पाँच शब्द सुनने मात्र से ही हर पत्थर दिल इंसान का भी हृदय विचलित कर देते हैं और इन पाँच शब्दों के साथ साथ कई इंसानों की जिंदगी पत्थर बन जाती है। राजस्थान का कोटा शहर, जिसे शिक्षा नगरी कहा जाता है, हर साल एग्जाम के नजदीक कुछ स्टूडेंट Suicide कर लेते हैं और ऐसे लेटर छोड़ जाते हैं जिनमें ऐसे शब्द होते हैं जो हर इंसान को विचलित कर देते हैं। पढ़ाई से परेशान होकर Suicide करना एक बुजदिल का काम होता है। वो भूल जाते हैं कि हर शाम के बाद सवेरा जरूर होता है। आज अगर कोई इंसान फेल होता है तो वो पास जरूर होगा, लेकिन उसके लिए उसको हिम्मत के साथ धैर्य रखना होगा। कुछ स्टूडेंट अपने माँ बाप व रिश्तेदारों के डर से Suicide कर लेते हैं। वो ये सोचते हैं कि अगर मैं डॉक्टर नहीं बना तो मेरे माता पिता की आशाओं पर पानी फिर जाएगा। वो मेरे लिए कितने बड़े सपने लेकर बैठे हैं, मैं उनको पूरा नहीं कर पा रहा हूं। लेकिन वो स्टूडेंट एक चीज भूल जाते हैं कि आपके माँ बाप के सपने आपकी जिंदगी से ज्यादा कीमती नहीं हैं। एक माँ बाप अपने बच्चों के लिए सब कुछ त्याग कर सकते हैं, मगर उनको एक कांटा भी नहीं चुभने देते हैं। भला ऐसे माँ बाप के लिए आपकी जिंदगी सपनों से भी ज्यादा कीमती कैसे हो सकती है? वो रिश्तेदारों की तो बिल्कुल नहीं सुननी चाहिए। वो आपके सुख में दुखी और दुख में सुखी होते हैं। पानी व हवा के बीच अगर कोई रुकावट आती है तो वो अपना रास्ता बदल लेते हैं। ये एग्जाम आखिरी एग्जाम थोड़ी हो सकती है जिसके डर से Suicide कर रहे हैं। हर एक सफल इंसान बहुत बार असफल रहा है। Suicide करने से पहले अगर कोई स्टूडेंट अपने माँ बाप, भाई बहन के बारे में सोचता है और वो ये कल्पना कर लेता है कि उनके मरने के बाद उनके माँ बाप की जिंदगी कैसे बीतेगी, तो वो Suicide करेगा ही नहीं। मैं एक बेटे का बाप हूं और मैं आपको समझा सकता हूं कि बेटे के जाने के बाद माँ बाप की क्या हालत होती है। सबसे पहले आपको मैं हालत नंबर वन बताता हूं। माँ बाप हमेशा बेटे की हर एक बातें, हरकतें, उनके साथ बिताए गए समय को, बेटे की उपलब्धि को, बेटे की गलती को, उसके बचपन को याद कर करके रोते रहते हैं। उनके जीने का कोई मकसद नहीं रहता है। हमेशा हर फंक्शन पर यही सोचते हैं कि काश मेरा बेटा जिंदा रहता तो आज हमारे साथ रहता। हालत नंबर दो, हर एक माँ बाप अपने बेटे की जाने के बाद अपने आप में कोई कमी महसूस करते रहते हैं। वो सोचते रहते हैं कि हमारे अंदर कमी है जिसके चलते हम अपने बेटे को नहीं बचा पाए। समाज में बैठने से कतराते हैं, जिंदगी एक जिंदा लाश की तरह जीते हैं। वो जीने का कोई मकसद नहीं रहता है। सोचते हैं अगर बेटा चला गया तो अब जीने का कोई मकसद नहीं रह गया, मगर फिर वो अन्य बच्चों का ख्याल उनको जीने पर मजबूर कर देता है।
हालत नंबर तीन, एक ऐसा घाव जो जीने भी नहीं देता और मरने भी नहीं देता। ऐसे शब्द व लेटर दिन रात परेशान करते रहते हैं। कहा जाता है समय इंसान के हर घाव को भुला देता है, मगर ये तो एक ऐसा घाव है जो समय के साथ भी नहीं भरता है। हर एक माँ बाप को यही लगता है कि मरने से पहले हमारा बेटा हमें सब कुछ सच बता देता तो हम उसकी सारी गलतियां माफ कर देते। बच्चा कितना भी नालायक हो, माँ बाप के लिए वो सब कुछ होता है, अपने जिगर का टुकड़ा होता है। अब बच्चों से मैं ये कहना चाहूंगा कि क्या आप अपने पेरेंट्स की ऐसी हालत देखना चाहते हैं जो मैंने बताई है? एक माँ बाप पत्थर दिल कभी नहीं होते हैं। वो बाहर से तो आपको डांटेंगे, फटकारेंगे, लेकिन उनका अंदर से हृदय कोमल होता है। आपको ऐसा लगेगा कि मेरे माँ बाप मेरे को डांटते रहते हैं, उनका हृदय कठोर है, मगर ऐसा नहीं है। एक माँ के लिए आप उनके कलेजे के टुकड़े हो और वो सब आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए ही सब कुछ करते हैं। ऐसे बीच में माँ बाप को दुख देकर चले जाना कायरों का काम होता है। आप माँ बाप को सुख मत दो, उनके सपनों को पूरा मत करो, मगर ऐसा दुख तो मत दो जो उनकी जिंदगी ही बर्बाद कर दे। हर Suicide करने वाला स्टूडेंट खुद तो चला जाता है, मगर जिंदगी भर का दुख दे जाता है अपने माँ बाप, भाई बहन को। एक बार अपने माँ बाप के बारे में सोचें जिसने आपके लिए कितने कष्ट झेले हैं। उनकी दुआ हमेशा यही रहती है कि आप जिंदा रहें, चाहे कुछ मत करो, लेकिन आप हमेशा उनके सामने रहें। आप हमेशा ये सोचें कि मैं कितना ही दुखी हूं, मगर मेरे माँ बाप को जरा भी दुखी नहीं होने दूंगा। परेशानी से लड़ना सीखो, एक दिन आपकी जिंदगी में भी उजाला होगा और आपकी जिंदगी का उजाला आपके माँ बाप की खुशियों में चार चांद लगा देगा। आप अपने माँ बाप के बुढ़ापे का सहारा हैं। Suicide जैसे ख्याल दिमाग में बिल्कुल नहीं आने चाहिए, क्योंकि आपको अपने माँ बाप की जिंदगी आबाद करनी है, बर्बाद नहीं। आज आप किसी एग्जाम में सक्सेस नहीं हो रहे हैं तो कोई बात नहीं है, और बहुत सी एग्जाम हैं और बहुत से रास्ते हैं सक्सेस होने के। जिंदगी में संघर्ष करें, अवश्य ही आप सफल होंगे। आखिर में पेरेंट्स से एक बात कहना चाहूंगा कि वो बच्चों को मोटिवेट करते रहें। हम सब जानते हैं कि सभी स्टूडेंट्स का आईक्यू लेवल समान नहीं होता है। अगर टेस्ट वगैरह में मार्क्स कम आते हैं तो उनकी परेशानियों को समझें, उनके समाधान करने की कोशिश करें। अपने बच्चों के साथ एक बाप उनका अच्छा मित्र भी होता है और मित्र का काम होता है उनकी दिल की बात को जानना। हमेशा बच्चों के साथ रूखेपन से पेश ना आए, उनकी परेशानी व भावनाओं को समझें, समय के बदलाव को समझें। बाप और बेटे में एक पीढ़ी का गैप होता है और उस गैप को पूरा करने के लिए अपने बेटे के साथ फ्रेंड जैसा बिहेवियर करें। बेटे की छोटी छोटी परेशानियों का भी हल करें, उनका समाधान बताएं। जिंदगी में आई समस्याओं को कैसे निपटना है, कौन कौन सी मुश्किलें आती हैं, इन सब के बारे में बात करें। जब आपने अपने बेटे को अंगुली पकड़ के सिखाया है तो कांटों व पत्थरों पर चलना भी आपको सिखाना ही है। ये आप ही का काम है उसको सिखाना।
वीडियो का सारांश यही निकल सकता है लास्ट में कि Suicide करना कायरता है। ऐसे स्टूडेंट अपने माँ बाप भाई बहन की जिंदगी भर के लिए आंसू दे जाते हैं। आपको अपने माँ बाप को सुखी देखना है तो जिंदगी में आई परेशानियों से लड़ना होगा। हार मानकर यूं ही चले जाना माँ बाप को आप जिंदगी भर के लिए घुट घुट कर मरने पर मजबूर कर रहे हैं। जिंदगी एक संघर्ष है, लड़ना सीखो। खराब समय के बाद अच्छा समय जरूर आएगा, आपका भी एक दिन समय आएगा। Best of luck.